जय हिंद दोस्तों, I hope आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आज मैं फिर से एक नई रेसिपी लेके आया हूँ आप लोग के लिए, ग्रीक सलाद। आप लोगों ने बहुत बनाया अपने घर में, बहुत खाया होगा, लेकिन आप लोग आज मेरे हिसाब से बनाइएगा मेरे रेसिपी से। बिल्कुल आसान है, आप अपने घर में इजीली बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
तो दोस्तों, ग्रीक सलाद बनाने के लिए सबसे पहले हमें वेजिटेबल लेना है, उसको अच्छे से वॉश करना है। हमने जो वेजिटेबल यूज़ किया है, कैप्सिकम, कैरेट, लेटूस और वाइट ऑनियन। आप चाहो तो normal onion, red onion use कर सकते हैं। हमने यहाँ पे वाइट ऑनियन यूज़ किया है। अब हम इसको काट लेते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में। इसी तरह से हमें कैप्सिकम भी काट लेना है छोटे टुकड़े में और कैरेट्स भी काट लेना है। आप चाहो तो इसमें एक्स्ट्रा आइटम भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कुकुम्बर और टमाटो, ये दोनों आइटम भी ऐड कर सकते हैं। हमने ऐड इसमें यूज़ नहीं किया है, तो आपके पास अगर अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं। तो हमने जो है वो सारा वेजिटेबल कट कर लिया है, सारा वेजिटेबल हमारा कट हो चुका है। अब हम ऑनियन को स्लाइस कर लेते हैं और एक छोटे बाउल में अलग से हम रख लेंगे इसको। इसको हम वेजिटेबल में मिक्स नहीं करेंगे, हम ऊपर से उसको डालेंगे ऑनियन लास्ट में, प्लेटिंग करने के बाद में। तो चलिए अब हम सॉस बना लेते हैं। हमारा वेजिटेबल कट के रेडी है, तो अब सॉस बना लेते हैं। सबसे पहले लेते हैं थोड़ा सा हम ऑलिव ऑयल और उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा लेमन जूस, एक आधा लेमन का जूस डाल लेंगे हम इसमें। और साथ ही में हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा शुगर और थोड़ा सा साल्ट। अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ब्लैक पेपर। वो भी ब्लैक पेपर को भी अच्छे से हम मिला लेंगे। सॉस को दोस्तों थोड़ा सा मिला लेना है अच्छे से। तो हमारा सॉस जो है बन के रेडी हो गया है, बहुत ही चटपटा सॉस। अब जो हमारा सलाद जो है वो प्लेटिंग हो चुका है। तो हमने कुछ इस तरह से प्लेटिंग किया, आप भी इसी तरह से प्लेटिंग करें। ऊपर से ऑनियन डालें और ब्लैक ऑलिव्स डालें ज़रूर। ब्लैक ऑलिव्स दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है सेहत के लिए, तो ज़रूर डालें। सॉस जो है हमने ऊपर से ही डालना है, कुछ इस तरह से जैसे हमने डाला है वैसे ही आप भी डालें सॉस। तो हमारा सलाद जो है वो रेडी हो चुका है। आप जाइए और kitchen और बनाइए और सेम रेसिपी का खा के बताइए कि आपको मेरा रेसिपी कैसा लगा। तो मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।